स्री राम के तेज गिंद बाज परेश के हाथ में गेंद और कुरूती के दोनों सलामी बले बाज कुरूती को आज एक अच्छे प्रदेशन से उम्मीद होगी उनके कम्तान को चलिए स्क्रिंट में आता हुआ अच्छे अच्छे स्वाओती का अच्छे जढस बाज एक पिर्देशन से वार श्यनके का अच्छे इस भाज़ प्रदेशन सेम्मींkä गेंद बाजी में परेश, स्ट्राइक पर नर्शी, नोग स्ट्राइक पर शुबाश, अंपायर प्रकास आहिर और योगी अपना स्थान लेते हूँ कमीटी मेंबर्स थर्ड अंपायर, मोहन गावल और रामिट पर्टी आज का ये पहला मुकाबला, टुनायमेंट का चोदमा मुकाबला, इस वीच अगली गेंद, और परेश ने अची गेंद, याँ पे गुर्लेंद पे डाली गेंद, सही तर से टाइम नी वा बले और गेंद का साइस संगम नी वा, कोई फाइदा नी, कोई नुक्षान नी, हमारे साथी कॉमेंटेटर पिंटोब मातागी, जी बिलकुल वाल जी भाई धन्यवाद हमारे साथ जुड़े रहिएगा, और वाल जी भाई, जो कि हमारे कमिटी मेंबर के साथ-साथ एक अच्छे एंकर कॉमेंटेटर भूमी का अधा करते हुए, चले गिन बाज परेश, ओवर देविकेट से, इस बार लतार कर मारा है, और यहां पर दो फिल्डर के लिए लंबा चेश है, लेकिन मुश्किल, गेप डून लिया, और वाल जी भाई आज क्या दिन निश्चित तोर पर सभी टीमों के लिए बड़ा है, चुकि देखिए जिन की मैच नहीं है, वो जो बड़ा टॉटल चीश किया, नो ओवर में, जिसकी मदद से आज के मुकाबले काफी एहम है वाल जी भाई, जी बिल्कुल, पिटो, सब को यहां पर एक आउसर है, सेमी फाइनल की सफरताई करने के लिए, अभी भी क्रिकेट अनुस्चित ता हूँ, ख्याल, कुछ भी क कहजना जाना नामुस्ट इस भी चक लिकेट, और यह हवा में खिला हूँ, खिलाड़ी उसके नीचे, और यहां पर पहली सफलता मिले स्री राम को, नर्टी यहां अपने नीजी चार के योग पे आउट होकर पेविलियन में वापस, अच्छा केट देखने को मिला नए बले बाज से गुजारिस, और टीम मेंबर को यह ध्यान में रखना है कि आपको टाइमर के तहित अपने नए बले बाज को तयार रखना है, नेबले बाज के तोर पर बंडे बहु है, आज दमा का करने के मूड में उतरेंगे, जिनका है आज जनम दिन और अहीर समाज के एक अच्छे ओल राउंडर, दिलिप मैक्सी, नमबर तीन पर काफिल लाजवाब केट देखनी को मिला स्री राम फाइटर के खिलाडियों की चुस्ती नजर आती हुई, और वल जी भाई आज के मुकाबलों की बात करें तो निश्चित तोर पर आज जैसे रात आगे बढ़ती जाएगी, की दूसरा, तीसरा, चौतरा मुकाबला आएगा, दर्सकों का आगाज होगा, भीड बढ़ेगी, अपने अपने टीम के सपोर्टर जूडेंगे हमारे साथ, और अब दो दिन बचे है, वाल जी भाई, निश्चित तोर पर ट्रूनामेंट, पिछली तरह इस बार भी काफी सफल नजर आ रहा है, बिल्कुल पिटू, और जो यहाँ पे नहीं आ सकेंगे, वो भी हमारे साथ ओनलेन जूडेंगे, क्योंकि सब की निगाहे, आज सभी मै पर रहेगी के कौन सेमिफाइन को का रास्ता तै करते हैं, इस बीच नई सोच, नई विचार के साथ अगली गें, और यहाँ पे लोंगोफ में खेला हुआ सोट, तोरी मिट्विकेट के उपर से, चार रन-चार रन के साथ स्कोर चार का दमोर आगे, यानि कि स्कोर जा अगली गेंड, इस बार थोड़ी सी धीमिकती के ओप्स्टम की गेंड थी, कट करने का प्रयाज था, सिधे फिल्टर के पास, और स्री राम फाइटर्स की बात करें, तो उनके पास पी अच्छा खासा मोगा है, टॉप टू में जगा बनाने का, और कुरूती नाइट राइडर्स, जिनका रिजल्ट पिछली बार ठीक नहीं आया, लेकिन आज सुधार्ने का प्रयास करेंगे, सुभास के उपर पूरा रहेगा दारोमदार, और बड़े बोई, मैक्सी, स्ट्राइक पर और बड़ा की नारा, यकिनन चुक होई विकेट की पर से, यहां लगबग जाल में फस गए थे, आसान सा मोगा था, लेकिन मैक्सी, चुकि आज बड़े हैं, और साथ में लख लेकर आए हैं, ओवर की हुई की समापती, तो पहला आवर, ठीक ठाक गुजरा, विकेट वाला नोरन का, पावर प्ले, बड़िया घटा है, हम तीम गेंट पर जो जीवतन मिला, अब बले बाज गो, निश्ची तोरपन का फाइदा उटाना होगा, और वाल जी बाई, यहां से ऐसा लग रहा है कि, इस मेट पर भी काफी निगाह होगी, चुकि स्रीराम फाइटर ने, प जेशा मकाबला है, जी बिल्कुल, पिटू दी, दोनों टीमों के लिए, करो यह मरोजेसा मकाबला है, यहां पे, दोनों के लिए, सेमी फाइनल का रास्ता तय करने का ये, आखरी मौका है, दोनों ही टीम अपनी जी जान, इस मेट में इस बीच, और यहां पे, इस दबीग चेरन चेरन के साथ च्छे कदम और आगे स्कोर यानिकी स्कोर जा पहुचा पंद्रा रण बड़े बोई आज काफी लग और फॉम में ज़रा रहे हैं क्या करपाते अपने टीम के लिए और यहां पर हल्की सी सोट अफ लाइंड गैंड दिशा से थोड़े पटके से लेग साइट पिक डाली भी गैंड उठा के मारा और यह चेरन चेरन के साथ स्कोर चे कदम और आगे यानिकी स्कोर जा पहुचा एक किस वाल जी भाई इनामो की बात करें तो मैक्सी अगर चार चके लगादार लगाते हैं तो जिनाम टेली कोम मिते साहिर की तरब से 228 रुपे का पुरुषकार और हैट्रिक चके लगाने पर दो केजी घीतो है यह चांस उनके बास इस बार ठीक टा गेंद आये लेकिन चोका बटोर लेंगे बाउंट्रियों की बारे सुरू हो चुकी है बड़े बॉय आज अपना रंग दिखाते हुए और देखिए पिछली गेंद पर आखरी गेंद पर उनको जीवत्तान मिला था और इस वक्त उन्होंने हमला किया है प फिल्डर है वहाँ पर बाउंटरी लाइन पर ज्यादा दूर नहीं सिंगल से काम बनेगा लेकिन इस अच्छी रिकवरी होई है 26 एक विकर की नुक्सान पर मेक्सिक की बात करें साथ गेंदों में 22 पर और पहली मर्तबाब सुबा स्ट्राइक पर आए है आज सुबा से दर खाता खोलेंगे आधा अधूरा सोट खेला था और वल्दी भै आज निश्चित तोर पर लोकल टीम कही जा सकते है गुरूती नाइट राइडर्स और बाल कृष्णे का भी मकाबला है तो आज दर्शकों के लिए क्रिकेट के काफिया आनन दे है इस बार फुल्टोस बना क खेलने का प्रयास्ता ओफ स्टम पर ज्यादा बाहर वाइट का ही सारा हुआ संपू ने मुर्कर उंपायर के दर्फ जरूर देखा लेकिन निश्चित तोर पर सिंगल वाइट के रूप में मिलेगा एक देन अभी आनी बाकी यह अवर बड़ा बन रहा है 19 आ चुके है चले के मैक्सी छोटी ची लेकिन एक तावर तो पारी खेल कर बढ़ने बॉय वापस लगने वाला दूसरा जटका है 28 28 पर दो मैक्सी 22 की इनिंग हुई उनकी समाप दूसरा ज़ल चूसरा जो हँर रवाफ वाबने वाल साहेद्टर जो प्रकाही है मैक्सी 23 तो मैक्सी 22 बड़त्र, वाल सबहत्व 50 की, की, ग क दही है । 7 की टेले का गो झाल वाल सहरा का बो मैक्सी 22 बट्कान Luna दूसरा जटका लगा पाउर प्ले से मापत हुआ मिला जूला सा ये पाउर प्ले सुभास के उपर अब थोड़ा सा दबाव और जिम्यदारी पड़ेगी नेवले बाज विक्रम आये है स्ट्राइक पर सुभास सुभास ने यहां पर पूरी ताका जोकर बड़ी हिट मारने का प्रयास किया था इनामों की बात करें तो हैट्रिक चके लगाने पर दो केजी घी चप्रेडी डैरी फार्म की तरफ से तो है यह लेकिन अगर चले गिनवास एक बार फिर इस बार जग अबना करकाट करने का प्रियास और सोट थर्दमेन के खिलाड़ी वहाँ पर चौकर ने खड़े थे काफी बड़िया फिल्डिंग एक रन से संतुष्टोंगे चलती से सिंगल निकाले विक्रम ने दिरोना से तालुक रखते हैं काफी अच्छी बल्ले बाजी के लिए जाने जाते हैं सुबस उसके उपर आज काफी दर्शकों की निगाहे रहेगी खास तोर पर जैसे जैसे लाइव दर्शक मैट देखते जा रहे हैं उनका होसला बढ़ता जा रहा है इनामों की भी बारिश हो रही है छेच्छा के लगाने पर 666 का बड़ा सा पुरुसकार अभी अभी खिला के हाथ में एक और बड़ा जटका और निश्चित तोर पर तीसरा जटका लगा है तीस पर तीन और गेंद बाजों की अब बजाने के लिए गंटी आ गए वासू वंटी लेगिन वंटी के बास इस वक्त विकेट बचाने के लिए निश्चित तोर पर थोड़ी सी जिम्मेदारी रहेगी अच्छी खासी बलेबाजी कर लेते हैं स्ट्राइक रेट उनका हेल्दी है विक्रम जैसे बलेबाज जब साथ में होते है तो निश्चित तोर पर बलेबाजों को वैसे भी काफी मनोबल बढ़ता है लेकिन तारिफ गेंद बाजों की बनेगी तीसरे अवर में तीसरी सपल ता और स्रीराम फाइटर्स के फाइटर आज अच्छी फाइट देते हुए कुरूती नाइट राइडर्स के मुकाबले पिछले कुछ दिनों से ठीक नहीं गए अभी तक और आज भी लड़कडाती पारी तीसरन तीन विकेट पर लेकिन चाहेंगे कि यहां से वंटी और व और हमारे डीजे मास्टर रोहन यकिन उनकी सेवाव की तारीफ होगी पिछले कुछ समय से जो साउंड सिस्टम में उनका प्रपाव बड़ा है और वंटी भी आए जान में फसे बड़ा हूचा केच है संभू संभू उन्होंने जिम्यदारी लेकि मैं केट लपकूंगा यह सुंबल बीट में गए लेकिन आखिर कार उन्होंने अपना आपा नहीं खोया हाथ से गेंच छूटी लेकिन केट नहीं छूटा और डीजे मास्टर की तारिफ बन रही थी काफी कम समय में साउंड सिस्टम एक बड़ा सा नाम बढ़ाया है खास तोर पर जब जब बड़ी इवेंट्स होती है तो द्वारकेश साउंड का वो आवाज चारों तरफ गूंचता है और उनके ओपरेटर निश्चित तोर पर रोहन खुंगला दोवदन खुंगला सहदे वाहीर सच्चु वाहीर काफी बड़िया टीम है और टेक्निकल टीम की बात करें तो यह पूरी टुनामेट जिनकी वज़े से सफल बन रही है खास तोर पर एप्लिकेशन के जरीए ज़रों दर्शकों तक्किलार योग तक जो ओ और विक्रम दोनों ही बड़े कद के बले बाज है विक्रम छांगा अब स्ट्राइक पर है ट्रिक पर आच चुके हैं गेंद बाज उनका कोटा काफी बड़ी अगटा है दस गेंदे ग्यारा रन और तीन विगेट उनके नाम चले है ट्रिक से तो निश्चित तोर पर बचा लिया अपनी टीम को लेकिन कुरूती नाइट राइडर्स को यहां से यह ध्यान में रखना है कि उनका यह मुकाबला निश्चित तोर पर एक बड़ी टीम के सामने है तो यहां से एक टारगेट बनाना पड़ेगा चुकि स्रीडाम फाइटर ने पिछला मुकाबला काफी अच्छी तरीके से जीता है इस बार भी सीधी सटिक गैन काफी बड़िया कोटा परेश अहीर का दो ओवर ग्यारा रन और तीन विकेट ओवर के समापती ड्रिंक्स ब्रेक ओन तीन मिनिट का ड्रिंक्स ब्रेक दावर ड्रिंक्स अजितीर परेशन का दो ओवर अपरेशन का दो थाओन चुर दो प्रेशना की दो कि दीता है आदीजे झाल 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 इसके साथ आज का दावत रिंश का हुआ कोटा समाप झाल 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 drinks is thanks to the sponsor of our drinks who is giving a good sponsorship last season and this season also Sampo Meera back in the attack horn number four in the progress and this time new man at the crease after the loss of four week eight only 30 Sambu oh welcome back the previous hour was very big for the best men but right now Sampo Obira back in the game and he understand what is the situation right now for kruti night riders and he is enjoying the bowling back this time once again his drive at the carefully there is a builder good building no chance for any single and well bowling and well building from the both of the filter Vikramahir is on the strike this time again drive carefully there is a filter may be the only single but it's a hit at the building mark and this time situation is very crucial for kruti night riders they have lost early four weekends and now they want to grow some partnership because they have a still six hour in this game left in our committee member there is a lot of people who is giving a good service to us and this time some little changes in the building it's a good comeback good line in length and Vikramahir just giving only the top edge and this time connection well filter under it oh missed it there was yes umbel who is the great filter from Sriram Bhima sir but now he is playing for Sriram lions and in the previous season he got a good catch at the boundary line up but this time just missed it and Vikram Changa we have a good idea now I have some answers to the question if you can see theاء on the other side of this so we can see the motivation of the Kruji now and here we have some answers of the questions about T31 to 25% I hit you up to see when I'm what I will see you guys you know I hit you up to see what I did you know they're going to I hit you up to see you again I hit you up to see that और देखे ओ फिल्डिंग देखी लाजवाब लेकिन विक्रम इन्होंने अपने बल्ले से जताया है और की समापती चार और की समापती की बाद हमारे गोश्वामी नीरज बताती हुए स्कोर 37 चार विकेट की नुकसान पर अभी अभी लेट आए लेटेस ट्राइडर से को को ने तीन विकेट निकाली और पारी की बात करें तो अब संभालते हुए दोनों विक्रम नीरोना से हैं विक्रम आहिर और ममुहारा से विक्रम छांगा इस वक्त मैदान पर विक्रम छांगा की बात करें तो लंबी-लंबी हीटे जड़ने में माहिर है और गेंदवाजी में अब तब्दिली दूरवाले चोर से कौशिक हुंबल काफी बड़ी आगेंद बाज है और यहां से यह देखना है कि अब किस तरीके से यह साजेदारी आगे बढ़ती है फिलाल विक्रम का बला साथ है और जानते है कि इस वक्त एक तरफ से विक्रम छांगा बड़ी हीटे मार रहे इसी बज़े से वो पारी को संभाले हुए और यहां पूरी तरीकी से दबाओ में रखा है बले बाजो को गेंद बाजो ने इस बार भी सीधी दिशा में गेंद करते हुए पले बाज को हाथ थोलने का इतना मौका दिया नहीं है खुरूती नाइट राइडर्स की टीम की अगर बात करें तो निश्चीत तोर पर इस टुनामिट में सबसे मजबूत टीमों में से एक है उनके पास वो सारे काबिल खिला डी है जो की चेंपियन बना सकते है अपनी टीम को लेकिन फिलहाल उनका सफर अभी तक मिला जुला रहा है शुरुआत अच्छी हुई थी बीच में बड़ी हार का जो सामना किया जिसकी मदद से इस वक्त उनके रन रेट में थोड़ी सी गिरावट आई और आज का मुकाबला उनके लिए एहम है खास तोर पर दोनों टीम के लिए लेकिन कुरूती को आज बड़े अंतर से जीतना ह और चले एक बड़ फिर कोशिक डाउन दे लेग इस बार स्विप करना चाहते थे प्रकास अहीर नहीं बक्षेंगे वाइट का इस तारा लाइन और लेंग थोड़ी से बिगड़ी और एक रन का इजाफा हुआ कोशिक उंबल फिर एक बात या लेफ टाम गेंदबाज ओ इस बार आफ टाम कर बिलकुल सीधी स्टिक चौथे स्टंप पर पांचवे स्टंप पर गेंदबाजी और लेफ टाम गेंदबाज जब इस तरीके की लाइन पकरते हैं तो निश्चित तोर पर बले बाजो को ज्यादा इनका जवाब नहीं मिलता और फिलहाल तो विकरम ऐसे बले बाज है जो कि अपने नेटरल खेल नहीं दिखा पा रहे है जो कि इस वक्त कंडिशन उनकी टीम की ठीक नहीं है अन्ये था एक धाकर बले बाज है और ये ताकते उनकी इसी की बात चल रही थी ये गें देखिए कितनी दूर मैक्सिमम लंबा चक्का पाले में गेंद आएगी तो बक्षेंगे नहीं सांत जरूर है लेकिन कभी भी अपना रंग बदल सकते ये बले बाज बड़ी बड़ी पारिया खेल चुके है कई मरतबा इस वार खराब गेंद का भुकतान नोबल के रूप में करना होगा रंडाउट बन सकते हैं ओहां पर अन्बन बनी ये नहीं वहां नहीं तो यहां सही कैट जरूर हुआ नोबल में लेकिन रंडाउट हो गए सामने नहीं पहुचे विक्रम छांगा और विक्रम आहिर के भी तालमेल नहीं बना बहार निकल पड़े थे और विक्रम थोड़े से नाकुष नजर आए कि ये थोड़ी सी घलती हुई अला कि और विक्रम जो कि एक लाए पकड़ रहे थे अब काफी समय से मिदान पर थे एक छका जरा था उन्होंने इस बार नोबल में रंडाउट के सिकार हुए फ्री हिट जरूर मिलेगी विक्रम छांगा को राजेश गागल ने बले बाज राजेश आहीर और विक्रम आहीर आधी टीम पैविलिन में जा चुकी है कुरूती की और विक्रम ऐसे लगा कि अब सेट हो रहा है लेकिन अब दुर्भा के वस ऐसी गटना हैं काफी कम देखने को मिलती है कि जब एक्स्ट्रा गिन पर आप आउट हो और वो भी रन आउट तालमेल में थोड़ी से गड़बड़ी अब भुगतान विक्रम शांगया को करनी पड़ेगी फ्रे हीट है उनके बास बिलकुल ही वो आज अपनी पारी को बड़ा बनाने का प्रयास करेंगे टीम के लिए चले काउशिक फ्रे हीट लेकर और फ्रे हीट में तो नहीं बक्षेंगे ये बिलकुल मन्चा ही गएन मिली बले बाज को ऐसी हीटे मारना जानते हैं लंबा छका जर्दिया लोंगोन के उपर से ताकतवर खेलाड़ी है इसमें कोई दोर आए नहीं कि विक्रम अगर अंतक रहते हैं तो अपनी टीम के लिए एक बड़ी पारी खेल सकते हैं इस बार फुल्टो और स्थिक गेंद बल्ले पर आई नहीं सीधे फिल्डर के पास गई है वन बाउस जब तक थ्रो करेंगे एक रन का और इसाफा होगा उदर अंपायर का ओवर का इसारा कुल मिलाकर पाँच आवर बावन पाँच विक्ट के नुकसान पर रन रेट जरूर दस का मुकमल किया है लेकिन पाँच विक्टे गवाई है अब विक्रम छांगा वो किस तरीके से फिनिस करते हैं और राजेस उनके साथ अब जुड़े हुए है अब गेंद बाजी में संभू आही रहे है सबसे सीनियर वरिष्ट किला रही है और स्री राम लाइन्स के लिए है शुरुआत करेंगे छट्टे अवर की सामने विक्रम छांगा रहेंगे और स्लो और गेंद से चक्मा दिया बल्ले बाज पहला चाहते थे कि साइद फुल्टोस बनाए फिर ऐसा लगा कि स्लो और गेंद है आगे केंद की थी और बल्ले बाज पूरी तरीके से चक्मा खा गए इस बार कराना सौट है सिदे फिल्डर के पास और विक्रम जितनी ज्यादा देर तक अपने आपको बचाएंगे टीम के लिए फायर दे में रहेंगे राजेस पहली बार स्ट्राइक पर ओ यहाँ पर आते ही हमला करने का प्रयास डाउन दे लेग था वाइट का ही सारा हुआ लेकिन बले बाज के इरादेश पस्ट जाहिर होते हुए कुछ न कुछ जरूर बड़ी हीत तलाचेंगे और उनका रॉल जो है वो उनको दिया गया है चले संबू इस बार आप्टरम ट्राइव किया है वहाँ पर फिर एक बार फिल्डर के पास गेंज जाएगी बाउंटरी लाइन पर सिंगल बटो रहेंगे खाता कोलेंगे अपने लिए टीम को पचपन पर पहुचाएंगे पाँच पॉइंट तीन अवर पचपन पाँच विकेट के नुकसान पर चले संबु आहीर इस बार उनको मन चाही गेंद मिली बेच दिया पूरी ताकत के साथ स्टेज के ऊपर एक और बड़ा चक्का और ये बले बाज है कुरूती नाइट राइडर्स के लिए उनकी जो अकंक्स है अपेक्स है उस पर खरे उतर सकते हैं इस बार लौपल टोस बना कर केला ज्यादा दूर नहीं वहाँ पर परेश खड़े थे लोंगान पर फिल्ड किया गेंद को टपा काने के बाद अच्छा वर गुज़र रहा है अब तक 10 रन बटोर चुके बले बा राजे से स्ट्राइक पर यहाँ भी डाउन दो लेग गेलने का प्रयास वहाँ पर कैट जरू लबका है लेकिन बले बाज वहाँ से ट्रस्ट से मस्ट नहीं हुए और दोनों अमपैर आपस में बातचीत करेंगे कहीं न कहीं जो उत्रा दिखाया है विकेट कीपर और गेंदबाज ने संका के दाएरे में है बले बाज लेकिन अमपैर का फैसला भी आना बाकी है and we will have to get some time to got the decision and Prakash Raheer is just coming at that place to show some results and they want to review so third umpair Mohan Gagal have to watch it or की जमापती ओके थेंक यू सो मच ओके प्रकाशाहिर के ओवर कहीं सारा तो कुल मिलाकर स्कॉर छे अवर बासट रन पांच विकेट के नुकसान पर तो कैच के लिए कोई review available नहीं है नॉबल के लिए review है हमार थड़ंपै ने बताया thank you so much and thank you so much to both of team for corporate गेंडबाजी में तब दिली अरी आये हैं गेंडबाजी के लेके और पिछली बार आखरी गेंड़ पर कोई रन नहीं मिला लेकिन स्कॉर में अब बड़ोसरी करने का समय हो चला है चारावर बचिए बासट पर पांच विक्रमें श्ट्राइक पर हरी गेंडबाजी के इस बार पटके हुए गेंड़ को पुल करने का प्रयास था थोड़ा सा ठपा नीचा रहा विक्रम को सिंगल जरूर मिलेगा लेकिन सिंगल से वो जानते है कि बात पनेगी नहीं अच्छे साजेदारी बुनते हुए दीरे दीरे दोनों बले बाज फिर चले अरी और राजेस इस बार पर डाउन दे लेग गेंड़ का इसारा हुए लेकिन दिशा तलास रहे कि कहां से बाउंटरी बटोर ले और अपनी पारी को सेट करे फिर हाल दो गेंड़े खेली है अ लेकिन यह कुछ अलग प्रकार का स्ट्रोक निकाला पिटार ऐसे कुछ रिवर्स करने का प्रयास किया लेकिन हरी कापी बढ़िया गेंड़ बाजी करते हुए इस वाट पूरी तरीके से अपना स्टांस बदल दिया इस बार डाउन दो लेक इस बार भी नतीजा वाइड का होगा इस मैच के दोनों पवी अमपार मैच वन पर हमेशा रहते है प्रकास आहिर और आज योगी उनके साथ जुड़े हुए है हमारे कमीटी मेंबर चोकी ओनलाइन ओफलाइन स्कोरिंग में भी मदद करते है और फ किनारा लिया है फाइन लेक पर फिल्डर तेना थे सिंगल मिलेगा अब स्कोर पहुंचा है 66 पर आगे बीचे पीछे बीचे और साथ वावर जा रही है ओ इस बार भी पटकिवी गेंड को फुल करने का प्रयास था लेकिन जो हाइट चाहिए वो नहीं मिले गेंड विकेट कीपर के दस्ताने में संपर्क नहीं बना अच्छा आवर गुजर रहा है चार गेंडों में दो वाइट के बावजुद मतर दा चार रन खर्च किये है बढ़िया गेंड बाजी शिक्स्टी सिक्स पॉफाइव शिक्स पॉइट फाइवर काफी कंट्रोल में गेंड बाजी हो रही है इस वर से पूरी तरिके से खामोस रखाए बले बाचों को अंतिम गेंड ओ इस वार यू मेंसे एंड आई हीट बड़े बले बाद विक्रम व झाल झाल साथ अवर के बाद 66 विके की नुक्सान पर ने बले बाज मोहन आए हैं यह कि काफी तावड तो बले बाजी के लिए जाने जाते हैं लेकिन फिलाल जरूरत भी है उनको के अंतिम 18 गिंदों पर ज्यादा से ज्यादा रन बटो रहे है स्कॉर बड़ पर स्कॉर इतना ज्यादा नहीं है लेकिन फिर भी एक अच्छे टोटल तक पहुच सकती है भी भी कुरूती क्या बड़ दना प्रख टूरत झी अच्छे खरें खरें से अच्छे reason William और यहां भी बड़ा किनारा विकेट कीपर से केरी नहीं लेकिन बड़िया गेंदबाजी च्यासेट पर चे आथमा वर जारी स्रीराम लाइन्स इस वक्त एक तरफ हावी होती हुई गेंदबाजी टीम पर गेंदबाजी टीम कुछ अलग करने का प्रयास इस बार अमपैर नहीं बक्सेंगे वाइट का इसारा डाउंड लेक गेंथी पॉइंट टेबल की बात करें तो सभी टीमों के लिए करो यह मरो जै और हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट वाल जी भाई हमारे साथ चुड़े हुए है उन्होंने भी इससे पहले भी बताया कि अभी तक अगर देखा जाए तो कोई भी टीम क्वालिफाई ऐसा क्यू लिखने वाली टीम अभी तक नहीं बनी डिस्क्वालिफाई कि अगर बात करें तो धानेटी चेंपियस जिन्होंने चार मुकाबले गवाई इसी वज़े से कह सकते हैं कि वह बहार निकल गई लेकिन वाल जी भाई लग रहा है कि यहाँ पर सभी टीमों के पास बारावरी कम होका है जी बिल्कुल पिटू यहाँ क्रिकेट अनुस चित्ता हुआ का खेलिस भी चाग लिगें और यहाँ पे मिट्विगेट की दिसा में खेला हुआ सोट वाहाँ पे खेला डिते ना जब तक फिल्ड करे थ्रो करे तब तक एक रन और दोनों बले बाजों ने अपना अपना च स्कॉर एक कदम हो रागे यानि की स्कॉर जा पहुचा 68 लोस अप सिक्स विगेट सेवन विगेट और यार रन आउट का एक चांस जरूर बना था लेकिन अ स्कॉर इस सिक्स्टी नाइन लोस अफ शिक्स विकेट अप्टर सेवन ओवर ओवर नॉम्बर येट इन प्रोग्रेश शम्भू जो अपने कोटे का दूसरा वो टीम के लिए आठ वावर लेके आए हैं इस बीच अगली गेंद चोट अलवेंद गेंदी पटकीवी गेंदी उसको कवर के उपर से खेला है और यहां से हलकी सी मिस्पिलिंग नतीजा चार रन उसके साथ स्कॉर चार कदम और आग इस गेंद के बाद और दो आवर सेष पिर से एक बार पटकी वी गेंद आले दी लेक्षाइट लेक्ष्टम से बाहर गेंदी उठा के मारा और एंपायर की दोनों उंगलिया उठती हुई यानिकिट सावली क्रियाशन शिक्षर चेरन के साथ स्कॉर छे कदम और आगे स्कॉर जा पहुचा सेवंटीन नाइन लॉस आप सिक्स विकेट आफ्टर एट ओवर दो ओवर का खेल यहाँ पे सेष पिटू आप क्या बताएंगे कहां तक ले जाएगे ये दोनों बले बाद कुरूती नाइट राइडर्स को बिल्कुल वाल जी पही देखिए यहाँ पर आठ अवर हो चुकी है बारा गेंदी बची है चाहेंगे कि कम से कम सो के ऊपर जाए और ये दोनों बले बाद के पास वो काबिल है बीच बीच में वो बाउंटरिया बटोरने में माहिर है तो चाहेंगे कि बारा गेंदों में ज्यादा से ज्यादा और देखिए उन्ना सी बन चुके है इसका मतलब कि सो तक पहुतने कोई बड़ी बात नहीं इस टीम के लिए और गेंदबाज चाहेंगे कि कम से कम रणों पर रोका जाए और आज इस मुकाबले पर बाकी की टीमों को भी काफी नजरे होगी चले हरी हो भी 11 गेंदे है दोनों बले बाज अगर ठीक ठाक रंडेट से बले बाजी करते हैं तो लग रहा है कि सो के उपर जाएगा स्कॉर जाता तो काफी सनमान जनक स्कॉर कहा जाएगा दोनों ही अच्छी टीम है इस बीच अगली गेंद और लेक साइट से बढ़के और पड़ जैसे गेंद बाज भी है इस बीच अगली गेंद और यहां रिवर स्विप करने का प्रयास जरूर किया लेकिन बले बाज चुके बागी का काम पूरा किया विकेट कीपर ने स्कॉर वहीं पे रुखा हुआ हुआ एटीवन लोस अप सिक्स विकेट आफ्टर एट ओवर लगने वाला साथ वाजट का राजेश आउट होकर पेविलियन में वापस तेरा रन बनाए दस गेंदों का सामना किया शंपू को मिलने वाली एक दूसली शफल था अपने टीम को दिलाई साथ वी शफल था उसका सान लेने के लिए जा रहे हैं अरी आहीर सोरी तुशार हड़िया है नए वाले बाज गेंद बाज है हरी आहीर हरी को मिली ये दूसरी शफल था अपने टीम को दिलाई साथ वी शफल था इस बीच अगली गेंद लेकर हरी तयार बिल्कुल और देखे वालजी बाई क्यासी पर साथ विकेट गिर चुके है अगली गेंद एक बार फिल्ट से गेंद बाज तयार है और यहां भी क्लेंड बॉल है ट्रिक पर आ चुके है एक बार फिर मौका है गेंद बाज के पास इससे पहले भी है ट्रिक चांस बना था और वालजी बाई स्टेज पर आप देख सकते हैं वो चहरा जिगर फोटोग्राफी जिनोंने इस ट्रुनमेट में काफी अच्छा प से सभी का जिसके पास जो जो भी टेलेंट है आहिर समाच एक लड़के हमको यहां सपोर्ट कर रहे हैं तो सभी नामी अनामी और यहां ग्राउंड पे यगांट के बार डीजिटल प्लेटफिरम हो या मैनियुल कोई काम करना हो जिन जिन का सहोग मिला है उनन सभी का मैं आय गोस्वामी जो डेवन से खास्तोर पर एपियल का जब से आगाज हुआ तब से हमारे साथ जुड़े हुए उनके अलावा भी कई हमारे मित्र मुंदल है उन सभी का भी हम तहे दिल से आभारी है दो गिंदों पर दो विकेट चांस ऑफ हैट्रीक एटी वन पूर एट जाने दिया रफ्तार वाली गेंद को आरडी आए ही सुम्रासर एक्स्प्रेस एब स्ट्राइक पर और वाल जी भाई अब यहां से लखराती पारी नजर आ रही है लग रहा है कि कि दस अवर पूरे खेलने चाहिए जी बिलकुल अगर दस आवर खेलते हैं तो मेरे क्याल से 90 तक स्कूर जाए इस भी चगली गेंद और गाफी अची गेंद ब्लोग हॉल में डाली विगेंद आर्डी चूके बाकी का काम पूरा किया विकेट की पर ने यहां पे नो आवर मुकबल होते हुए स्कॉर वहीं पे रुका हुआ एटी वन और निरज गोश्वामी की हमें हम हिश्चा है तो मैं आपका सुखर गोजार हूं निरज गुरू 82 पर आट चले एक पर फिर गिंदवाज आर्डी के लिए अच्छा सौट ड्राउंद ग्राउंड वहां पर फिल्डर तेनाथ होंगे और इसी इका दुका रन से जैसे कि मैंने वाल्डी भाई अभी कहा 83 रन बन चुके है पूरे दस अवर कहलने का प्रयास करना चाहिए ताकि रुन रेट में कोई ज्यादा गिदावत ना है जी पिटू भाई हमरे साथ जूड़ चुके हैं भरत आहिर जो हमारे आज़क कमिटी के मेंबर है इस बीच अगली गैंद पुल्टोस गैंदी आर्डिंग ने उठा कर मारा है लेकिन यहां पर खामिया ना भूगत ना पड़ेगा बढ़िया क्याच लपका वहां पर और देखिए ऐसा लग रहा है कि बलेबाज ने रिव्यू चाहा है और अमपैर मना भी नहीं करेंगे चलिए फैर डिलिवरी बताया है तो थार्ड अमपैर क्या फैसला देंगे देखना होगा कैट लपके गए हैं इसका मतलब की संका के दाइरे में हैं बलेबाज अथार अ संपैर मोहन गागल जल्दी से अपना फैसला सुनाएंगे अलग-अलग एंगल से जाट पड़ता लोगी लेकिन मोहन खत्रे में है इसको कि कैट लपका गया है बाउंट्री लाइन पर और परताहिर हमारे साथ जुड़े हैं इसे ट्रूनामेट के अर्ता करता कमिटी मेंब और खास तोर पर ग्राउंड लेवल पर पूरी तैयारियां किये उन्होंने मेहमानों को सन्मानित करना हो और खास तोर पर ट्रूनामेट को जिस तरीके से उन्होंने डे वन से जब से जाहिर हुआ है तब से लेकर अंत्र तक जिस तरीके से माहोल बनाया है पूरी कमिटी के साथ भरत आहिर का भी काफी अच्छा सहयोग है माधा पर युवा सरकल का चाहिर मंदर और आहिर समाज के अलावा सभी नाती बंदूगों का जो सपोर्ट सहयोग मिला है डिसीजन is still pending on your screen and Mohan Gagal is just checking there is a fair delivery for the umpire and it was taken at the boundary line-up so maybe it's a chance to go back to batsmen but we have to wait for more time and there is a good telecast from once in the studio series by here and probably I hear they are checking all the angles every possibility situation is available that so we have to go take clear decision there is a no any doubt and from in Google the committee member and also the third umpire is joining with them in Lucas mama he is the one of the great supporter and also to stop member of this tournament and finally we are now back on the screen to give our decision and they are still taking some time because umpire don't want to take any risk in this tournament and this is a crucial game and take a decision is very important and quality and yeah पर से कितनी दूर जा सकती थे और यह सारे एंगल जाट परताल करने के बाद अपना फैसला सुनाइंगे तो इसी वज़े से पेंडिंग चल रहा है बत आखरी वर चल रहा है इसको और बता दे तरह सीरन आट विकेट की नुकसान पर यह गेंद भी डिसीजन आना बाकी कोशी कुंबल का कोटा काफी मिला जुला घटा है अगर यहां पर विकेट मेंती है तो उनके खाते में यह पहली विकेट हो सकती है लेकिन तारिफ करनी होगी परेश की गिनवाजी की जो दो और कोटा रहा तिन विकेट उनको मिली कृती इस वक्त सो हैव टुबैक इट से आउट फ्रॉम थर्ड अंपायर और काफी बढ़िया केच फैर डिलिवरी और अंपायर का सही डिसिजन और थर्ड अंपायर महन गागल ने करार दिया आउट और महन भी वापस गए नौवा जटका अब आखरी बलेबाज मैदान की और रुख करते हुए तीन गेंदे अभी भी आनी बाकी है कोशी कुंबल को बढ़िया केच वाला ये विकेट मिला काफी अच्छा सयोग दिया रहूल ने बाउंटरी लाइन पर सब्सक्राइब लास्ट विकेट ओ काफी बढ़िया गेंद बलेबाज ने कदम का इस्तमाल किया था क्रिच से थोड़े बाहर निकले लेकिन बढ़िया गेंद बाजी दो गेंदे आने बाकी है और वाल जी भाई अब आखरी गेंद टोटल जा पोचा है 83 नौ लॉस और ओनलाइन हमारे साथ एक हजार अट्थावन दर्सक यह मैज को देख रहे हैं पूरी तरह से लगातार तीन गैन बीट करवाई है बहुत यह ची बॉलिंग 85 विन श्री राम म्युजिक गयुझ जे पहले इनिंग समाप डीजे मस्टर आएंगे और एक लिए ब्रेक के बाद वापस लौटेंगे झाल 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 जो कि स्रीडाम लाइन्स के स्पोन्सर और एपियल के बड़े आयोजन में जिनोंने कच क्रिकेट में डंका बजाया था अपनी टीम के लिए ओपन करें के लिए उतरेंगे लेकिन टार्गेट ध्यान में रखना है उनको 85-85 रने और बड़ी चुनोती सुबा साहिर के लिए रहेगी कि वो टार्गेट को डिफेंड करने के लिए जल्दी से जल्दी विक्टे निकाले चुकि बने रहने के लिए रन रेट मायने रखेगा आज और भरत आहिर हमारे साथ जुड़े हुए वाल जी आहिर हमारे साथ जुड़े हुए मुकेस मामा भी है दिनेश गागल हमारे को स्पांसर हमारे साथ जुड़ चुके है रामदेव कंट्रक्शन से उनका भी अच्छा स्यो पज़ा रहे हैं उनका भी तहे दिल से अर्दिक स्वागत है हलाकि अलग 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 गाउं से काफी तादाद में दर्द से घर रो जाते हैं आरे लाहीर, एमे लाहीर, के लाहीर, सबी अमारे सपोर्टर, एमे लाहीर, अस्विन गागल, अटल नगर से तालुक रखते हैं, अच्छे क्रिकेटर है साथ में, इस टुनमेट के हमारे एकिस सो रुपे के योगदान दाता भी है, उनका भी तहे दिल से अर्दिक स्वागत है और आपार भी इतना अच्छा सा योग देने के लिए तब जाकि ये टुन है, आज के दिन का पहला मुकाबले के दूसरी इनिंग, अभी इन के बाद तीन मुकाबले और आने बाकी है, और समय को ध्यान में रखना जरूरी, 40 मिनिट का समय प्रती इनिंग के लिए दिया जाता है, और क्रिकेट एक्सपर की मानें तो ये मुकाबला दिल्चस्प बने है, खास तोर पर जो कवर्ड ड्राइव लगाया था, काफी फेमस देखने को मिला, वो रिल्स, सुबास के लिए बड़ी चुनो थी, ओ, पहली गेंज, बहुत ही बड़िया, और जाने दिया, बले बाज ने, कोई छेड़ खानी का प्रयास नहीं, और गती को पहले भापने का प्रयास किया है कि सुबास की क्या लाइन और लेंग थे बड़िया सुबास के द्वारत सुरुवात, और भरत आहीर हमारे साथ जुड़े हुए है, लॉकल बॉय, इस ट्रेनामेट के कमीटी मेंबर, और इस टाइम वेल कनेक्टेट, इन्टु दे स्काई, नो चांस पर करने पड़ी, बरत, क्या लग रहा है, इस मुकाबले के बारे में अपनी राय, बिल्कुल सही बात है, पिटु भाई, लेकिन स्री राम ने जैसे लास्ट, दो मुकाबले जीत के यहां से निकले थे, फुल पॉम में गया हैं यहां से, और जीत का स्वाज चक के यहां से नि इस बार भी ड्राइव किया, वहां पर फिल्डर वसंत कड़े थे, काफी बड़िया फिल्डिंग, और भरत देखिये, यहां पर हर अवर में कहीं न कहीं विकेट की तलास रहेगी, चुकि स्री राम फाइटर, स्री राम लाइन्स की बात के रहे तो काफी लंबी बले बाज लाइनप है, इस बार भी जगा बना आई गैन हवा में और दूरी मिली पूरी, छे का एक और ही सारा, हमलावर बले बाजी और यह बहुदिप के द्वारा, जानते हैं कि टार्गेट जो है वो अचीव करने के लिए, ताबर तो बले बाजी है उनके पास, और अपना रंग, अपना क्लास दिखाते हुए, फिल्डिंग में कुछ परिवर्तन किया, पावर प्ले चल रहा है और इस वज़े से, दबाओं में गेन बाजी सब्सक्राइब, बिल्कुल सही बात है, पिटु भाई आज और सुमीत ने भी वाप सिकी है, कल दो मैच जो लाश के लिए थी स् और भीर से उटा के केल दिया है, एमपायर का इसारा चार रन, टोटल चार कदम और आगे बढ़ता हुआ, सोला रन, पाच गैन, क्या गएंगे पिटु भाई, मैच के बारे में आप, बिल्कुल देखिए, यहाँ पर तो एक तरफासा ड्राइविंग शीट पर पकड़ कर जमा कर रखी है, इसक्ति स्रिदाम लाइन्स ने, और पद्दर से भी काफी तादाद में क्रिकेटर्स और साय है, उनका भी तहे दिल से स्वागत है, संभु आहिर, राजय साहिर, इसक्ति पदा रहे, लेकिन यहाँ पर जुबास की आज एक नहीं चली, एक और चोका, और हमारे कमिटी मेंबर्स, ग्रान वेल्कम तु सच्चु आहिर, ही इस द वन अफ ग्राइड सपोर्टर, और अगर बताए कि, पाया के पत्थर है बरत, तो इसमें कोई दोरा नहीं सच्चु आहिर, बिल्कुल सही बात है, पिटू भाई, मैं आपको बता दूं कि वह बारात देश दूर थे, और यह, एपी एल के लिए, यहाँ पी आए हुआ है, कच्छ में, और दर्शा कोको, देख पीछे आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा है, यह हमारे निरज गोस्वामी, जो हमें लाइव, ओनलाइन, ओफलाइन स्कॉरिंग में सेवाई दे रहे, यह है वो चहरा, जिन्होंने एपी एल की नीव रखी, अगली गेंद, और कलायों के सहारे, रस्न आत्मक सोट किला है, फ चुना में बहुत ही माईने रखेगा, इसकी वज़े से ही वो सोच और मन बना के आया थे कल जैसे बाल कृष्ण ने खेला, और आज स्री राम, पूरा मन बना के आया है, और बरत, यह बरत के बाजू में जो चहरा, आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, यह हमारे टेक्निकल टीम मेंबर बगीरत डांगर, जिन्होंने पूरी एक एप्लिकेशन बनाए, जिसके तहट काफी आसान हो गया, खिलाडियों के लिए फॉर्म भरना, और रजिस्ट्रिसन करना, यह हमारे टेक्निकल एक्सपर्ट बगीरत डांगर, जो आपकी स्क्रीन पर, और यह हमारे मास मासुम सा चहरा, जिन्होंने डेवन से हमें सेवाई दिये, मासुम चार, और इस बार ड्राइव किया है, लोंग और फिल्डर तेना थे, और देखिए, एक एक कमिटी मेंबर्स को काफी ध्यान से, आप देख सकते हैं कि जो उनका, इस टुनामिट में सहयोग है, काफी बड इसे बीच, गेंद एक बार फिर से, सिमाओ के बार, स्कोर काट की बात करें भरत तो देखिए, तेजी से उचलता हुआ, 27 पर जा पूचा है, 27, ओ, यू कन सी थे फैस अप दिस एपियल, इस इस तो मैं बहाइंड इस ओल दो ऑपर्चुनिटी इन ओर्गिनाजेशन, वाल जी आहीर, बिल्कुल मैं आपको बता दूँ, पीटू भाई की एपियल के अंदर, वाल जी भाई आहीर का हमें बहुत ही साथ और सपोर्ट और साथ सवकार मिला है, ओ, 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 एक बार फिर, लेकिन मोका पकड़ लिया, बड़ी मसली जाल में फसी है, यह बड़ा विकेट ह जहां से मोमेंट बदलने का प्रयास करेंगे, अच्छा केट बाउंटरी लाइन पर, अगले मैच के दोनों कप्तान, जल्द से जल्द कॉमेंटरी बॉक्स का संपर्क करें, हमारे बीच कनेस गागल भी आ चुके है, बिल्कुल भरत, अगले मैच के लिए, टोस के लिए में गजारिश करूंगा, वाल जी बाई और भरत आहिर से की टोस की गतिविद्या कराएं और, मैच रैपरी मोहन गागल और, दोनों बीच मैदान में, बैस्ट एमपायर हों में से, बैस्ट एमपायर, बीच मैदान में, प्रकास और, योगी आहिर, बिल्कुल, और, अगले मुकाबले के लिए, दोनों टीमों की अगर बात करें थे, एक तरफ स्री राम फाइटर होगी, तो दूसरी तरफ बजरिंग ब्लास्टर होगी, अगले, टोस के बोस होंगे, कुरूती के ओनर, जै भाई, जै भाई, उनसे गज़ारी सोगी, टोस के बोस रहेंगे, बड़िया गें, ब्लॉक होल में, कला योगे सारे तकेला, और में तरे फ्री मोहन गागल, और वाल जी भाई, टोस के लिए, दोनों टीम को बुलाएंगे, बरत यहां से एक विकेट गिरा है, थोड़ी ची वापसी बन सकती है, बिल्कुल, लेकिन मैं बता दूँ आपको भाई की, जो टोटल है न, जिस हिसाब से लास्ट, दो मुकाबले सरी राम यहां से खेल के गए हैं, पूरा, कि पूरा उन्होंने ये, मैदान को, पीच को, गेंद को भापा है, जिस हिसाब से, लास्ट मैश में, खुद कफ्तान ने जो अच्छी एक बैटिंग की दी, वाकि लाजवाब बैटिंग की दी, गनेस गागल के सामने, दोनों टीम के मेंबर्स, अपने मैच रैफरी, मोहन गागल को, ट्राइंग 11, दर्ज करवा है, आज हमें चार मुकाबले, इस मैदान पे खेलने बाकी है, इसकी वज़स से जल से जल दिये, शुरू करें, जी और एक बार फिर से आपकी स्क्रीन पर वो चहरे आपको बार बार दिखा रहे, यह हमारे कमिटी मेंबर है, पी एल के हरता करता, और पूरी टुनामेट को जिनोंने बना जाए, गनेस गागल, आर्दी आहीर, मुकेस माम अंदर बढ़ने बोई, आज बला नहीं चला, लेकिन गेनबाजी से कमाल करने की निव लेकर आए है, और बरत अगला मुकाबला जो है, वो वाकई दिल्चस्प बनने वाला है, जो कि एक तरफ बजरंग ब्लास्ट करेंगी, तो दूसरी तरफ स्री राम फाइटर को और बरत पॉइंट टेबल की बात करें तो देखिए, कुरूती के लिए ये मुकाबला अहम है कि उनको रॉनरेट से जितना है, लेकिन फिलहाल ऐसा लग रहा है कि स्री राम लाइन्स काफी आगे जा चुकी है, और स्री राम लाइन्स पी जानती है कि रॉनरेट से जितकर अगर यहां कुरूती आरती है तो निश्ची तो पर इस टुना मिट से बहार होने की और अब तक हमारे आकड़े की बात करें तो लगबग अब वो आकड़ा पार कर लिए स्री राम ने कि जहां पर कुरूती की आसा है थी, कि रॉनरेट में अगर देखिए फिलहाल जो बंदन और श्याम की चलिए फिर से एक बार बुलाते हैं दोनों कफ्तान को निकल गया एक और चोका बदरंग ब्लास्टर स्री राम फाइटर दोनों कफ्तान टोस के लिए आए और टोस के बहुत रहेंगे एक बार फिर हम स्वागत करेंगे जय भाई का भरत मुकाबला स्री राम दीरे दीरे अपने पाले में ले जाते हैं ड्राइविंग शीट पर है 38 रन एक विकेर की नुक्सान पर और यह मुकाबला लगबग वैसा लग रहा है कि कुरूति के लिए अब पूरा सा हो चला है स्री राम लाइंस का भी उत्साही तब कुरूति की जो बॉड़ी लेंगवेज है ना बिटू भाई वही दिखा रही कि उन्होंने किस हिसाब से इस मैच में चले हैं बिलकुल आज ओ यहां आधा अधूरा हुआ में खेल बेटे जुदा दूर नहीं बिलकुल फसाया था बड़े बॉय को विकेट मिली और ड्रिंक्स दाव की जो भाई बाई, ट्रिंक्स दावा रहां बिलकुल आए धुबिलक। अगले टीम के दोनों कैप्टान जल्द से जल्द कोमेंटरी बॉक्स का संपर्क करें और अपनी प्लैंग 11 जो है वो मैस रेफरी मोहन गागल से जी अरी आहीर दानेटी के स्पोंसर कैप्टन उनसे गुजारी स्टोस के लिए उनका इंतजार हो रहा है यहाँ पर बजरंग ब्लास्टर के कप्तान आएंगे स्री राम फाइटर के कप्तान आचुके है हरी डैंगर अगर मेरी आवाज उन तक पहुँच रही है तो या उनके प्लैंग 11 में से कोई भी झाल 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 झाल झाल तो ड्रिंक्स का समय भी अब समाफ्थ हो रहा है चुकि टाइमर आपका खत्म होता हुआ तो दोनों टीमें फिर से एक बार रिज्यूम करेगी है मुकाबला ओके दोनों कप्तान टोस के लिए आ चुके है ड्रिंक्स भी यहां समाफ्थ हो चुका है और जीतने के लिए साथ अवर में 46 की अभी दरकार है विकेट दो गिरे है अभी अभी सुमीत वापस गए तोस और बरत आहिर रहेंगे वहां पर टोस के बहुत साथ में जै भाई आहिर मोहन गागल वालदी भाई आहिर जैस्री राम विंद इस तोस और डिस इसन पेंडिंग अगर तोस चले किन बाज एक पर फिर से आर डी अच्छा साथ के लाए वहां पर और बरत तोस हो चुका है और और त्री राम फाइटर ने टोस तो जीता है पेंडिंग रखा डिसीजन हमारे साथ कमिटी मेंबर राजेस चांतिया काफी अच्छी सेवय दे रहे इस वक्त और अब प्रीच एड़ोकेट मावजी आहिर रतनाल से बदा रहे है काफी उम्दा ओल्राउंडर है स्वागत थे वकिल साब का भी और फाइनल से पहले काफी अस्तियों ने यहां पर मुलाकर ले रखी है और फाइनल में भी काफी तादाद में महमान आएंगे हमारे बीच और माव मुझी आहिर के साथ अन्य भी महमान गण आये हैं उनका भी तहे दिल से अर्दिक स्वागत है कि कमीटी मेंबर्स का काफी लंबा चोड़ा लिस्ट है और फाइनल से पहले उन सभी का एक एक करके नाम लेकर हम उनका अबार प्रगट करेंगे लेकिन फिलाल चले आर डी इस डॉट गई अड़तीस में चालीस यस उंबल बारा रन पर है नाबाद इस बार हलके हातों से दिशादी है हलके से में स्पिल सिंगल आसानी से बटो रहेंगे and we are really thanks to our guest maoji baiyahir the advocate and also walji baiyahir and Bharat baiyahir on stage and they are the committee member of this tournament organizer the committee is really very big and that's why we are very successful in season two this time try to go for the reverse whip there is no chance it's maybe the dot ball and I'm passing is end of the hours of 46 for two after end of the four over 36 ball and 39 runs there is a not too much distance between 100 only 6.5 runs per hour need to win this game and in this situation Sriram lions is really looking favorite right now they have a good chance to get a run rate so I will request to back on commentary box baratahir yeah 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 जी हमारे साथ बरताहिर जुड़े हुए है और बिल्कुल सही बात है पिटु भाई अभी स्री राम पूरी तरह से ड्राइविंग सीट पर है और पूरी तरह से बीट किया गैन पहुची विकेट कीपर की गोदी में टोटल वही की वही रुका हुआ धटा हुआ आज हमारे बीच एड़ोकेट माउजी भाई पादा रहे है उनका भी मैं स्वागत करता हूँ और यहाँ पर सुभा साहिर बहुत ही अच्छे फिल्डरों में से एक लेकिन इससे कहता है माइन गैम दो रंचुरा लिए कप्तान संभू आहिर ने अब चाहिए 34 गेंदो 37 टू विन और हवाई हमला सुभास नीचे सुभास लगातार मिस फिल्ड कर रहे हैं पहली केम में जो चले ऐसा माहौल अभी तक बना नहीं पाए सुभास आहिर अब जीत के लिए 36 33 बॉल संभूवाहिर जीनोंने लास्ट मैच बहुत ही अच्छा यहां से खेल कर वो निकले थे और वो ही लेकिन आज जो कुरूती का टोटल है न वो थोड़ा कम बना हुआ है इसके लिए तेने हावी नहीं हो पाए आज स्री राम फाइटर के उपर स्री राम लैंज लगातार और त्रोके रन जोड़ते हुए स्री राम लैंज स्री राम लैंज का खेमा पूरी तरह से खुश यहाँ पर पचास रन पूरे हुटे हुए स्री राम लैंज के पाची और की आखरी गैन बहुत ही अच्छा सौर जब तक और का फिल्डर बिल्ड करेगा एक रन से नहीं रोक पाएंगे टोटल जाब पहुचा 51 टू लास पाच और का खेल समाप तो होता हुए 30 गेंदे 34 रन 34 टू विन चटी और का खेल प्रगति पर सामने संभुआ है और यहां पर एक और बाउंडरी लगते हुए 30 चार रनों के लिए टोटल जाब पहुचा 55 पहुची अच्छा क्लिक शॉट के लाव चार रन पाएं यस हुंबल 21 बनाकर नाबात तेरा गेंदो में और अच्छा कर सो लेके सुभास चॉकन ने थे पहुत यह जी फिल करते हुए सुभास आहिर टोटल 55 टू लास चटी और का खेल प्रगति पर सामने यस हुंबल स्ट्राइक और हमारा फिर से नीचे सुभास और आसान सा कैज करते हुए सुभास आहिर ने बहुत ही अच्छा कैज लबका और एक और विकेट का पतन यस हुंबल जो पैवलियन लोट रहे हैं 55 पांच और का खेल चटी और का खेल प्रगति पर नए बल्ले बाज सुभास ने आज एक कैज जरू छोड़ा था लेकिन ये जो दूसरा कैज बहुत ही अच्छा पकड़के कमबक किया है लेकिन मैज बहुत दूर चली गई है रित्य नाहिर ने बल्ले बाज जी बहुत भी जड़ब करें दूसराइब कि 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 सकता है इस गेड़ों में तीस रियन की ज़रोड़ जब तक फिल्डर फिल्ड करेगा एक रन से नहीं रोक पाएंगे टोटल जांप पहुचा है 56 अब चाहिए 26 गेनों में 29 रन 26 बॉल विन्दिस 29 रन सामने है शम्बू ओहिर बहुती बड़ा नाम कच क्रिकेट में और बहुती अच्छा स्विप सोट खेल के केन को पहुचा है बाउंट रिलेंज से बाहर एमपार का इसा चार रनों के लिए और स्कोर चार कदम और आगे बढ़ता हुआ 6-0 और यहां पर स्री राम लाइंट्स ने टोस जितकर बलबाजी करने का फैसला लिया है स्री राम विंद्स टॉस एंट चॉइस टू बैट फर्ष्ट लगातार वही प्रैस करते हुए संभू आई लेकिन इस तो इस बाहर काम यह अब नहीं हो पाए और एमपार का इसारा ओवर चे और के खेल पर टोटल जा पहुचा शिक्स जीरो अधार अधार होग्म अधार होग्म अधार होग्म अलो अ का कि अ गेंद बाजी में तूसार हां दिया इस बार गेंद आवा में नीचे की पर ये चोथा जटका लगता हुआ स्री लाम लैंस को अभी भी संभु वाहिर कफ्तान बीच मैदान पर मौजूद है और जीत के लिए 25 रन 23 गेंदे ये मैंड गेम अब देखते हैं यहां से सुभा साहिर क्या प्लैनिंग करके गेंद बाज से बाच्चित करते हुए पूरी टीम सला मसूरा करती हुई कुरूती नाइट रैडर्स नए बलेबाज राहूल आहिर अच्छे लंबे कंत के युआ बैस्ट मैन 22 राहूल आहिर आने वाले सभी मेहमानों का मैं इस टुनामेंट की अंदर आने वाले सभी मेहमानों का मैं स्वागत करता हूँ अभिवादन करता हूँ तुसार हडिया ओने टेक राहूल आहिर न स्ट्राइक इस बीच अगली गेंद और सब्सक्राइब गेंद डाले थी वाहन कवर की दिशा में खेला हूँ आए शोट वाहां पे खेलाडी तहनात जब तक किलाडी फिल्ड करें थ्रोग करें 21 गिंदों में 24 रनों की जरूरत की मुकाबला जीतने के लिए स्री राम को अब सामना करेंगे शंबू खलके कदमों के शाथ नई सोच और नई विचार के शाथ अगली गेंद और लोर फुल्टोस गैंद फुल्टोस बनाकर संबूनेश फाइन खेला फाइन लेग के खिलाडी जब तक फिल्ड करें थ्रोग करें तब तक एक रन एक रन के साथ स्कोर एक कदम और आगे यानिकी स्कोर जाप होचा 62 तू तू तो सार हड़्याने काफी यहां कि फायति के इंड बाजी कि शुथ बूच वरी गेंड वाजी और यापे रिवास। के लिए गेंड जार्य एस रीम एका के बार दर्सक बने फिल्डर फिल्डर बने दर्सक कोई मो काने यह चोपार रोकने का और स्कोर चार का दम और आगे यनिकी स्कोर जा पोचा 66, आगे भी 6, पीसे भी 6, यनिकी स्कोर जा पोचा 66. और ये स्कोर जा पोचा 66, आगे भी 6, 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 पे शुबाश तैना आते लेकिन हलकी सी चूक को उसका एक रन के शार्थ स्कोर एक कदम हो रहा गए यानि कि स्कोर जा पोचा 67 अठारा के दो में अठारा रन की जरूरत ये मुकावला जीतने के लिए स्री राम को कि अग्षाइब करें तुसर हडिया की बात करेंद उन्होंने दो और में बारा रंड खर्च किये और अपनी टीम के लिए एक सफलता भी दर्च करवाई थी यहां पर अज़िए इस बीच तेजस अपने कोटे का दूसरा और और टीम के लिए आठावर लेके आएं अठार अगेंदो में और अठारा रन की जरूरत ये मुकाबला जीतने के लिए स्री राम को स्टाइक पर है राहू लाहिर सामने है खुद कबर शंबू जो साथ गेंदो का सामना करके साथ रन के निज़ी स्कोर पर खेल रहे हैं इस बीच अपने कोटे का दूसरा हो टीम के लिए आठावर अच्छी गेंदे थे वहां खेल दिया है फाइन खेला हुआ सोर्ट फाइन लेक पे खेलाड़ी जरूर तैनात लेकिन एक रन से नहीं रोक पाएंगे दोनों बल्ले बाजो को एक रन के साथ स्कोर एक कदम हो रहा गए यानि कि स्कोर जाब होचा 68 जीएट जीए आज़ दोनाई विचार के शाथ और यहां बेसी देपले से खिलावा स्वाड वापे खिलाड़ी तैनाद लांगोप के उपर स्री राम को लगने वाला ये पाच वाजट का चंब वाहिर आउट होगर पेविलियन में वापस तेजस को मिलने वाली ये दूसरी सफलता काफी की फटा-फट क्रिकेट में मैं बोलूँगा कि सिर्फ दस रन खर्च किये और अपने टीम को दो सफलता दिलवाई हैं तेजस आहिर ने कि शंबुकस्तान लेने के लिए जा रहे हरी आहिर हमारे बरत गिली पदार चुके हम उनका भी हर्दी का भिवादन करते स्वाद स्वागत करते डेवन से हमारे साथ जुड़े हुए बरत गिली एक की भव्य शफलता मैं भी उनका हमें पूरा शहयोग रहा था भरत गिली का और मैं बता दूँ कि यह जो लिंक मैच का मुकाबला अभी भी कोई भी टीम ने क्वालिफाइव ने बग लगबग सभी के लिए यह चैलेंज अभी तक आपन है तो आज अगर के स्रीराम मैच जित्ती है तो वो से मिफाइनल का रास्ता ताय करेगी किसे एक बार तेज़स सामना करेंगे हरी मिफित अगल एगन फुल्टोष डालिव एगन दे कलायो को शाहरे मोड़ दिया है लेकिन वा शॉट पानलेग पेखिलाडी तयानाथ शिर्फे एकुरें शेशन्त इंपर का इशरालेग बाई यानिक एक अतिरिक रन मिलता हुआ टीम का स्कोर जापोचा 69 लोट्स अफ़ाई विकेट अप्टर सेवन ओवर ओवर नमबर एट इन प्रोग्रेश पंद्रा गेंदों में 16 रन की जरूरत स्री राम को ये मुकाबला जीतने के लिए इस बिचक लिए और उठा के माने का प्रयास जरूर किया था लेकिन बल्ले और गेंद का कोई सही संगम ने हुआ फाइनलेग का खिलाडी जब तक आए फिल्ड करें फिर से एक बार एंपार के सारा लेग भाई यानिक एक अतिरिक और रन के साथ स्कोर जापोचा 70 जरूरत स्री राम को यह मुकाबला जीतने के लिए और सेमी फाइनल का रस्ता फाइनल करने के लिए इस बीच हलके कदमों के साथ एंपार के पास तो गजरती हुए गैंकी और उटा के मारा है गैंद हवा में और यह शावली क्रियोशन शिक्षर ठेरन के साथ स्कोर छे कद मोर आगे यानि की स्कॉर जा पहुचा 76 अब सिप नौरन की जरूरत तेरा गैंदे बाकी लगभग लगभग स्री राम ने सेमी फाइनल का रास्ता क्लियर कर दिया है यहां पे हमारे बीच जनावास के उप्षर पंच रमेश भाई अहिर आचुके हैं हम उनका भी हर्दिक अभिवादन करते हैं श्वागत करते हैं वेलकम रमेश भाई इस वेच अगली गैंद और दिश दिगी यूज एंड यूज वाई शिक्सर छे रन के साथ स्कोर्ट से कदम और आगे पूरी तरह से ड्राइविंग सीट पे अभी स्री राम बारा गेंदो में सिर्फ तीन रन की जरूरत और इसके बाद जो मकाबला होने वाला है दोनों टीमों से गुजारी से जल से जल्द हम यह मुकाबला सुरू कर सके क्योंकि आज चार मुकाबले खिले जाने हैं यह पहला मुकाबला इसके बाद और तीन मुकाबले बाकी है तो दोनों टीमों के केप्टेन से गुजारी से जल्द से जल्द अपने ड़गाउट में अपना आस्तान ले ले बजरंग ब्लास्टर और श्रीराम फाइटर्स दोनों टीम के कैप्टेन से घुजावी से वह जल्द से जल्द जाए ताकि अगला में शुरू हो सके इस भी चाग लिगन और यहां पर श्रीराम ने सेमी फाइनल के लिए अपना रास्ता क्लियर कर दिया है श्रीराम पहली टीमे सेमी फाइनल क्वाइट करने वाली कॉंग्रिचिलेशन श्रीराम एन हाडलक कृती नाइट राइडर्स और यहां हमारे मैच रफ्री मोहन अहीर काफी चोकन है हमें बताएंगे आज के हीरो कौन है मैच आप दे प्लेयर मैन अब दी मैच कौन है और हमारे बीच यहां पर मौजुद हुए माज़िभाई एड़ोकेट जो रतनार्व से तालुक रखते हैं हमारे बीच आये हैं तो मैं उन से भी हार्दिक निवेदन करूँगा कि हमारे मैन अब दी मेच को सन्मानित करेंगे श्री माज़भाई आहीर उसके साथ जुड़ेंगे हमारे बरत बाई आहीर और मेच रफ्री मोहन गागल इस मैच के मैन अब दो मैच हरी आम आहीर हरी आहीर प्लेयर ऑ दमेच and collect your man of the match award hurry I hear ice game as a hero is coach and manage carrying a how am I repeat whether away how am I am on a advocate much by a head which is our during a how are a committee member but why I hit or how are a match referee Mohan Gagal be on the start during a man to be good ish karunga okay I'll give me it's a hero hurry I hear question manage karin or a skip out the book abla kela jana I'm sorry I'm fighter or buzzer and blaster don't know a team me up a I took a स्रीराम ने टोस जीत के पहले बल्ले बाजी करने का फैशला किया है हमारेश